Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hey guys, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, यानी आज हम लोग बात करेंगे यानी बारहवीं के रिजल्ट के बारे में, जो आपका मूल्यांकन यानी खत्म हो चुका है, तो यानी रिजल्ट की तैयारी पूरी तरह से यानी हो गई है, यानी रिजल्ट पब्लिश करने वाला है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ कि आप लोग भी इस यानी इस रिजल्ट के बारे में जान लें कि आप यानी कितने तारीख को यानी ये पब्लिश कराने वाले हैं रिजल्ट। तो ये सारी डिटेल्स आपको यानी मेरे यूट्यूब चैनल में उसे मिल जाएंगे अवेलेबल। तो यानी पूरा मैं पेपर का जो कटिंग लेके आया हूँ, तो उस कटिंग में पूरी तरह से आपको जानकारी मिल जाएगी। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए और अपने फ्रेंड सर्किल में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि आपका फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ ले सकेगा। तो गाइज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप मेरे चैनल में अगर नए हैं तो अगर अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए गाइज मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो इंटर इंटर का मूल्यांकन खत्म, रिजल्ट की तैयारी। तो यहाँ क्या Bihar board inter exam inter result 2020, Bihar board inter मूल्यांकन का काम समाप्त हो गया है। अब रिजल्ट की तैयारी अंतिम दौर में है। दूसरी जिलों से अमूल्यांकित कॉपी की जांच पटना में पिछले एक सप्ताह एक सप्ताह से करवाई जा रही है जा रही थी। पटना जिले में सात केंद्रों पर मूल्यांकन चल रहा था। गुरुवार को सभी सातों केंद्र पर मूल्यांकन समाप्त हो गया है। पटना जिला में दो लाख उनचास हज़ार छः सौ छत्तीस उत्तर पुस्तिका थी, यानी दो लाख कितना दो लाख उनपचास हज़ार छः सौ छत्तीस उत्तर पुस्तिका थी। सभी उत्तर पुस्तिका की जांच कर ली गई है। पटना डी डीओ ने गुरुवार को इसकी रिपोर्ट Bihar Board को भेज दी है। ज्ञात ज्ञात होता ज्ञात हो कि पटना जिले में कुल इतना सह परीक्षक लगाए गए थे। बाहर से कुल इतना से इतना परीक्षक यानी आठ सौ बीस सह परीक्षकों को लगाया गया था। इसके अलावा अंकों में ओ एम आर सीट पर भरने भरने के लिए दो सौ बिरासी शिक्षकों को लगाया गया था। तो ये इससे आपको यानी पूरी जानकारी आपको मिल गया कि इंटर मूल्यांकन यानी जो ये खत्म हुआ तो यानी कैसे कैसे यानी कहाँ यानी कितने केंद्र थे, सात केंद्र पटना पटना में थे जो उसमें उनचास हज़ार छः सौ छत्तीस यानी उत्तर पुस्तिका थी। तो ये सारी यानी जितनी भी यानी प्रक्रिया थी यानी कॉपी इंटर के मूल्यांकन यानी मूल्यांकन के ये सारी प्रक्रिया यानी खत्म हो चुकी है। अब ये बोर्ड को यानी उत्तर पुस्तिका यानी किसको बोर्ड को भेज दिया गया। अब दूसरी दूसरा दूसरा और देखिए हम लोग यहाँ क्या है, इसका दैनिक भास्कर का एक कटिंग यानी पेपर देखिए आज का ही। तो ये क्या है, इंटर इंटरमीडिएट की कॉपी का अंक बोर्ड को भेजा गया, यानी इंटरमीडिएट के की कॉपियाँ का अंक बोर्ड को भेजा गया, यानी सभी का रिजल्ट को यानी इकट्ठा कर लिया गया। आपका यानी रिजल्ट का यानी पूरी तरह से यानी चेक हो चुकी है। तो आप आप लोग एकदम उत्सुक ज़्यादा ना हो, आप लोगों को एक हफ्ता के अंदर आपका रिजल्ट आपको प्राइवेट कर दिया जाएगा, पब्लिश हो जाएगा। तो आप लोग धैर्य बना के रखें अपने पेशेंट को, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है कि इंटरमीडिएट की उत्तर पुस्तिकाओं को मूल्यांकन के बाद उनके अंक बोर्ड को भेज दिया गया है। भागलपुर के चार केंद्रों पर इंटरमीडिएट का मूल्यांकन हो रहा था। सोमवार शाम तक चारों केंद्रों पर मूल्यांकन का काम पूरा हो गया था। इसके साथ ही सभी के अंकों को कंप्यूटर पर चढ़ाकर उनके अंक ऑनलाइन बोर्ड को भेज दिया गया भेज दिया गया।
ऑनलाइन बोर्ड को भेज दिया गया। चार केंद्रों पर सबसे बाद में मूल्यांकन का काम जिला गर्ल्स इंटर इंटर स्कूल में पूरा हुआ। मूल्यांकन निदेशक डॉक्टर सुभाष कुमार झा, सुभाष कुमार झा ने बताया बताया कि उन, उनके यहाँ अन्य केंद्रों पर, केंद्रों की अपेक्षा मूल्यांकनकर्ता मूल्यांकनकर्ता कम थे, इसके कारण देरी हुई। ये अंक सॉफ्टवेयर में लोड किया गया है, बोर्ड इसी के आधार पर रिजल्ट निकालेगा। तो आपको यानी पूरी तरह से आपको यानी पूरी अच्छे तरह से आपको यानी जानकारी इसका नॉलेज हो गया होगा। तो ये देखिए क्या बता रहे थे कि यानी कुछ मतलब यानी लेट जो हुआ तो यानी कुछ केंद्रों में यानी कॉपी बहुत लेट यानी डिले जांच हो रहा था, इसी वजह से यानी रिजल्ट में थोड़ा सा देरी हो गए होंगे, ठीक है। तो इसलिए आप, आप तो यानी क्लियर हो चुकी है कि आप लोगों का इंटर जो इंटर की कॉपी का जितना भी यानी आपका चेक हुआ यानी सारा रिजल्ट यानी जो भी दिया गया अंक आपका मिला, जितना भी अंक मिला यानी सभी अंक सभी के कॉपियों को यानी कहाँ तक यानी बोर्ड में भेज दिया गया है। तो आप लोग निश्चिंत होकर रहिए और अपने पेशेंस को बना के रखिए। आपका रिजल्ट यानी एक हफ्ता के अंदर ही आप लोग पब्लिश कर दिया जाएगा। आप लोग प्रे करें कि आपका ये रिजल्ट अच्छा है। बेस्ट ऑफ लक। मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यानी प्रे कर रहा हूँ कि आप लोग अच्छा से अच्छा आपका रिजल्ट आए। चलो गाइस, यहीं तक मैं वीडियो को एंड करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
हेलो।